हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस चैनल में। आज के इस वीडियो का टॉपिक है shortfirer. तो इसमें मैं आपको shortfirer के बारे में बताऊंगा, shortfirer की Duties और उसकी जो Responsibilities हैं, ये सारी चीज़ें और उसकी जो क्वालिफिकेशन है और वो क्या-क्या चीज़ें करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर आप shortfirer की डेफिनेशन देखेंगे एज़ पर CMR, तो CMR में लिखा हुआ है कि shortfirer का अर्थ है रेगुलेशन 190 के अधीन नियुक्त shortfirer. तो अब रेगुलेशन 190 में क्या लिखा हुआ है? चार्ज तैयार करने का काम यानी कि प्रिपरेशन ऑफ चार्जेस तथा होल में बारूद भरने यानी कि चार्जिंग और होल ठसानी करने यानी कि स्टेमिंग का काम सक्षम व्यक्ति स्वयं करेगा या अपनी निगरानी में कराएगा। इस सक्षम व्यक्ति को इन रेगुलेशंस में shortfirer कहा गया है और shortfirer जो है वो होल स्वयं ब्लास्ट करेगा। तो shortfirer का जो मेन काम क्या है? प्रिपरेशन ऑफ चार्जेस, चार्जिंग और स्टेमिंग और इसके बाद ब्लास्टिंग। इसके बाद देखते हैं कि cmr 2017 के अनुसार shortfirer की योग्यता यानी कि क्वालिफिकेशंस क्या होनी चाहिए। तो अगर अंडरग्राउंड माइन है तो वहाँ पे उसकी जो क्वालिफिकेशन होगी मैनेजर, overman या गैस टेस्टिंग सहित सरदार सर्टिफिकेट, ये होना कंपलसरी है। और अगर माइन ओपन कास्ट है तो उसके लिए मैनेजर, overman या सरदार सर्टिफिकेट, तो ऐसे व्यक्ति को shortfirer अपॉइंट किया जाएगा। और इसके साथ ही क्या प्रावधान है? shortfirer को कोई अन्य काम नहीं सौंपा जाएगा और ना ही किसी अन्य काम करने वाले से शॉर्ट फायरिंग कराई जाएगी। और इसी के साथ किसी ऐसे व्यक्ति को shortfirer नियुक्त नहीं किया जाएगा जिसकी कमाई टूटे हुए कोयले, पत्थर आदि की मात्रा पर निर्भर करती है। इसके बाद नेक्स्ट है कि एक shortfirer एक शिफ्ट में अधिक से अधिक कितने होल ब्लास्ट कर सकता है, ये डिसाइड करेगा मैनेजर। और ये जो होल की संख्या है ये इन बातों पर निर्भर करती है कि एक होल के बारूद को तैयार करने और ब्लास्ट करने में जो टाइम लगता है उस पे, और जहां ब्लास्ट करना है वहां shortfirer को आने जाने में कितना समय लगता है और shortfirer को उसके काम में जो हेल्प प्रोवाइड की जाती है। लेकिन किसी भी कंडीशन में होल्स की जो संख्या है वो इससे अधिक नहीं होगी। अगर माइन सेकेंड या थर्ड डिग्री गैसी सिम की है या फायरी सिम है तो वहाँ पे सिंगल शॉट एक्सप्लोडर से 40 या मल्टी शॉट एक्सप्लोडर से 80, इससे अधिक नहीं करेंगे। और अगर कोई अन्य सिम है इनके अलावा अंडरग्राउंड माइन में सिंगल शॉट एक्सप्लोडर से 50 या मल्टी शॉट एक्सप्लोडर से 100, इससे अधिक होल ब्लास्ट नहीं करेंगे। और अगर माइन ओपन कास्ट है तो वहाँ पे सिंगल शॉट एक्सप्लोडर से 60 और अगर मल्टी शॉट एक्सप्लोडर से करेंगे तो 120, इससे अधिक होल ब्लास्ट नहीं करेंगे। लेकिन स्पेशल कंडीशन में चीफ इंस्पेक्टर अपने टर्म्स एंड कंडीशन के बेसिस पे इससे अधिक होल ब्लास्ट करने की भी परमिशन दे सकते हैं।
अब इसके बाद देखते हैं कि shortfirer के Duties और Responsibilities क्या हैं। तो पहला है shortfirer एक्सप्लोजिव की ढुलाई और उसकी देखरेख रेगुलेशन के अधीन और उसके दिए गए आदेशों के अनुसार ही करेगा। नेक्स्ट है, अपने हेल्पर को रेगुलेशन और ऑर्डर्स के पालन कराने के लिए जिम्मेवार होगा। नेक्स्ट है, अनऑथराइज्ड पर्सन को बारूद, डिटोनेटर ये सब चीज़ें नहीं देगा और वह सुनिश्चित करेगा कि प्रॉपर स्टेमिंग मटेरियल जो है वो सुविधाजनक प्लेसेस पे मिले, उपलब्ध हो। इसके बाद नेक्स्ट है, चार्जिंग और स्टेमिंग का काम वह अपनी प्रेजेंस में खुद कराएगा और ब्लास्टिंग वो खुद करेगा। इसके बाद अगर मिस फायर होता है तो उस प्लेस को फेंस कराना और रेगुलेशन के अकॉर्डिंग मिस फायर को छुड़ाने के लिए वो जिम्मेवार होगा। शिफ्ट ख़त्म होने के बाद जो बचा हुआ बारूद है, एक्सप्लोजिव है, वो मैगजीन में लौटा देगा और shortfirer शॉर्ट फायरिंग की रिपोर्ट लिखेगा कि कितना बारूद पाया गया, कितना खर्च किया गया, कितना लौटाया गया और किन किन जगहों पे ब्लास्टिंग हुई, क्या कहीं गैस मिली या कुछ भी हुआ, ऐसी रिपोर्ट वो तारीख देकर लिख के और साइन करके सबमिट करेगा। इसके बाद नेक्स्ट है कि shortfirer कौन कौन से जो काम है वो स्वयं खुद करेगा। तो पहला है एक्सप्लोडर डिटोनेटर के जो बक्सों की चाबी होगी वो उसे अपने पास रखेगा, एक्सप्लोडर की चाबी भी अपने पास रखेगा। एक्सप्लोडर ख़राब हो तो उसे मैनेजर, असिस्टेंट मैनेजर या अंडर मैनेजर के पास जमा करेगा। डिटोनेटर के तार जोड़ना और उससे केबल कनेक्ट करना। चार्जिंग, स्टेमिंग, फायरिंग करने से पहले यह वो इंश्योर करेगा कि आसपास के सारे व्यक्ति जो है वो सेफ प्लेसेस में शेल्टर ले चुके हैं और हेल्पर के साथ वो खुद भी सेफ प्लेस में रहेगा। अगर अंडरग्राउंड माइन है तो गैस की जांच कर लेगा, सर्किट टेस्ट करेगा, ब्लास्टिंग के बाद फेस का इंस्पेक्शन करेगा और सुरक्षित होने के बाद ही किसी को वहाँ जाने की परमिशन देगा। और इसके साथ वह ये भी सुनिश्चित करेगा कि जो हेल्पर हैं उसके वो बीड़ी सिगरेट ना पिएं और ना ही उनके पास ऐसी कोई चीज़ हो। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं कि शिफ्ट के अंत में shortfirer की क्या ड्यूटी होती है। तो शिफ्ट के एंड में shortfirer के काम हैं, सबसे पहला है कि scraper, break detector, circuit tester और एक्सप्लोडर, ये जो इंस्ट्रूमेंट हैं वो वापस सबमिट करेगा। बचा हुआ जो एक्सप्लोजिव है वो मैगजीन में वापस करेगा, जमा करेगा और रिपोर्ट लिखना। ये तीन काम हो गए shortfirer के शिफ्ट के एंड में। इसके बाद है shortfirer को किस प्रकार की रिपोर्ट लिखनी होती है। तो शिफ्ट के एंड में shortfirer जो अपनी रिपोर्ट लिखता है उसमें वो ये सारी चीज़ें मेंशन करता है कि बारूद और डिटोनेटर कितना उसे इशू हुआ था, कितना खर्च हुआ और कितना बचा है।
इसके बाद किस फेस में कितने होल ब्लास्ट किए गए ये भी मेंशन करेगा। एक्सप्लोडर की कंडीशन या किसी सामान की कमी है वो चीज़ें लिखेगा। इसके बाद अगर गैस मिला है, ब्लोन आउट है या मिसफायर है तो इसकी एक पूरी कंप्लीट डिटेल जो है वो रिपोर्ट में लिखेगा। तो ये जो है वो shortfirer की जो डेली रिपोर्ट है वो रिपोर्ट का सैंपल है। इसमें ओनर के नाम, माइन का नाम, pit incline, seam number, section, explosive की details, date, shift, detonating fuse, detonator, ये सब जो बातें हैं इसमें लिखी रहती हैं। और इसके बाद एंड में वो साइन करके अपनी नेम, डेट, प्लेस और टाइम, ये चीज़ें साइन करके वो सबमिट करता है। ये आप देख लें। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं कि ट्रांजिट स्लिप क्या होती है। तो माइन में जो एक्सप्लोसिव इशू किया गया है या जो रिटर्न किया गया है तो उसकी जो डिटेल्स होती हैं वो ट्रांजिट स्लिप में होती हैं। ट्रांजिट स्लिप जो है वो असिस्टेंट मैनेजर या अंडर मैनेजर बनाते हैं। इसकी दो कॉपी बनाते हैं, एक में उसमें लिखा हुआ रहता है कि shortfirer को कितना एक्सप्लोसिव इशू किया जाए और दूसरा जो है वो मैगजीन इंचार्ज अपने पास रखता है। मैगजीन इंचार्ज साइन करके जो दूसरी स्लिप होती है वो बक्से में डाल के बारूद इशू जितना किया गया है ये डिटेल डाल के साइन करके दे देता है। इसके बाद वो जो ट्रांजिट स्लिप होती है उसको कौन-कौन व्यक्ति चेक करते हैं, तो पिट टॉप पे हाजिरी क्लर्क चेक करता है, शिफ्ट में shortfirer चेक करता है, शिफ्ट के बीच में और एंड में mining sirdar चेक करता है, शिफ्ट के एंड में overman चेक करता है और जब shortfirer ऊपर आता है तो हाजिरी क्लर्क उसे चेक करता है और शिफ्ट के एंड में हाजिरी क्लर्क जो है वो ट्रांजिट स्लिप दस्तखत करके अपने पास रख लेता है और फिर मैनेजर को भेजता है। इसके बाद जो ऑथराइज असिस्टेंट मैनेजर है वो वीक में एक बार सारे स्लिप को लेकर मैगजीन इंचार्ज जो होता है उससे एक्सप्लोजिव के स्टॉक को चेक करता है। और ये है ट्रांजिट स्लिप की एक सैम्पल कॉपी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप नए हैं तो।